नमस्कार, welcome to StudyIQ। मैं हूं Prashant Dhawan। Now English language में ना एक वर्ड होता है ऑब्सेशन। बिल्कुल एक कंट्री को अपने दिमाग पे रखना और एक बार को उस कंट्री के बारे में इतना सोचना कि खुद का देश भूल जाएं। Pakistan के पीएम ने हाल ही में यूनाइटेड नेशंस के स्पीच में यही किया है। बाय the way मैं आपको ये बता दूं, यूनाइटेड नेशंस में एक एक करके सारे वर्ल्ड लीडर स्पीच दे रहे हैं। फॉर एग्जांपल रिसेंटली आपने देखा बेंजामिन नेतन्याहू ने अपना स्पीच दिया un में, ये काफ़ी वायरल हो गया था। इस पर मैं एक अलग से वीडियो बना चुका हूं। और फिर ये जो वीडियो आप देखने वाले हैं ये भी काफ़ी वायरल हो गई थी। ये हेती के प्रेसिडेंट हैं, ये अचानक से जब स्पीच दे रहे थे इनको प्यास लग गई और फिर ये हुआ। उप्स। नाउ, uh, मैं यहाँ वैसे ये वाली क्लिप आपको इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि अमेरिकन्स ने इस क्लिप के अंडर जो रेसिस्ट कमेंट्स करी हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि हेती में कुछ समय पहले भूकंप आया था और बहुत सारे हेती के जो रेफ्यूजी हैं आज के समय यूएस में आ गए हैं और अमेरिकन्स ये बिल्कुल भी नहीं चाहते कि किसी कंट्री के रेफ्यूजी आज के समय उनके देश में आए, तो उनके प्रेसिडेंट से थोड़ा पानी नहीं पिया गया। आप, आप कह सकते हैं इंट्रोवर्ट आदमी थे, इन्होंने किसी से, अ, गिलास नहीं मांगा, खुद पानी पीने की कोशिश करी और पानी गिर गया। इसी बात को लेकर बहुत ज़्यादा रेसिज्म फेस करना पड़ा इनको ऑनलाइन। और फिर एक एक करके फ्रांस के प्रेसिडेंट, यूके के पीएम, वेरियस वर्ल्ड लीडर्स ने India का मेंशन किया, मगर पॉजिटिव तरीके से सबने ये कहा कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में विस्तार की आवश्यकता है, भारत समेत जापान, जर्मनी को परमानेंट मेंबर बनाना चाहिए यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में। ये क्लिप देखिए।
India,
India.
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 As I reiterate here, is in favour of the Security Council being expanded. Germany, Japan, India, Brazil should be permanent members.
Permanent seats for countries we've long endorsed: Germany, Japan, India.
Brazil, India, Japan and Germany as permanent members.
Now इस तरीके से India का मेंशन एक्सटेंसिवली हुआ, पॉजिटिव तरीके से हुआ। पोर्टुगल से लेकर चिले, वेरियस कंट्रीज के लीडर्स ने India का मेंशन किया। मगर फिर आए Pakistan के पीएम। Pakistan के पीएम ने India का मेंशन इतनी बार किया, कश्मीर का मेंशन इतनी बार किया कि इनका खुद का देश बहुत ज़रा पीछे रह गया।
Threatened to cross the line of control and take over Azad Kashmir. Ladies and gentlemen, Mr. President, let me state in no uncertain terms that Pakistan will respond most decisively to any Indian aggression. Therefore,
तो ये जो छोटी सी क्लिप आपने देखी है ये Pakistan में काफ़ी पॉपुलर हो गई थी क्योंकि यहाँ पर shehbaz sharif कह रहे हैं कि अगर India Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर को वापस लेने की कोशिश करता है तो Pakistan इंडियन, जो ये कह रहे हैं इंडियन अग्रेशन का जवाब देगा। अगेन पूरे स्पीच में ना India और कश्मीर के प्रति ऑब्सेशन इतना था कि लग ही नहीं रहा था कि Pakistan के पीएम है। और जगह आप अगर देखोगे तो वेल, देखिए ईरान के जो सुप्रीम लीडर थे ना खमेनी, उन्होंने रिसेंटली जो ट्वीट करी थी जहाँ पे गाज़ा को India से कंपेयर कर दिया था, वो आप कह लीजिए उससे Pakistan को एक क्लियर रनवे मिल गया कि अगर ईरान के सुप्रीम लीडर ये सब कह रहे हैं, ऑब्वियसली Pakistan के पीएम भी कह सकते हैं। और यूएन में यही हुआ। फिर उसके बाद shehbaz sharif ने गाज़ा के बारे में बात करनी शुरू करी और लिटरली कश्मीर को फ़िलिस्तीन से कंपेयर कर दिया।
Similarly, like the people of Palestine, the people of Jammu and Kashmir too have struggled for a century for their freedom and right to self-determination. Instead of moving towards peace, India has resiled from its commitments to implement the Security Council resolutions on Jammu and Kashmir. These resolutions mandate a plebiscite to enable the people of Jammu and Kashmir to exercise their fundamental right to self-determination. Ladies and gentlemen, since the 5th of August 2019, India has initiated unilateral illegal steps to impose what its leaders ominously call a final solution for Jammu and Kashmir.
ना मुझको दुख यहाँ पर यह लगता है कि काफ़ी बार लीडर्स, स्पेशली Pakistan के लीडर्स, यूएन में खड़े होकर झूठ बहुत बोलते हैं। कोई भी फिगर यहाँ पे कोट कर देंगे और फैक्ट चेकिंग होती नहीं है, जबकि होनी चाहिए। मेरे हिसाब से जो स्पीच डिलीवर कर रहे हैं वर्ल्ड लीडर्स यूएन में, एटलीस्ट उनका प्रॉपर फैक्ट चेक तो होना चाहिए। अब shehbaz sharif बोल के आ गए हैं कि jammu kashmir में 9 लाख इंडियन सोल्जर्स हैं और बहुत ज़्यादा क्रुएल्टी हो रही है। 9 लाख इंडियन ट्रूप्स, कहीं से भी ये नंबर उठा के ये बोल दिया यूनाइटेड नेशंस में, कोई फैक्ट चेकिंग नहीं है, कोई कुछ नहीं है। और अगेन Pakistan की आज के समय जो ख़राब इकोनॉमिक हालत है, जो बैंक्रप्सी की तरफ बढ़ रहा है ये देश, उसके बारे में इन्होंने यहाँ पर कहा नहीं है। कंप्लीटली आप कह सकते हैं India focused, India centric speech था। और अगर आप यहाँ पर सोच रहे हैं कि क्या modi जी जवाब देंगे shehbaz sharif का, India का इन द पास्ट आप अगर देखो ट्रैक रिकॉर्ड ये रहा है, हम Pakistan को इग्नोर कर देते हैं। देखिए India is an important country, as an Indian आप एक बार को सोच कर देखिए, India का मेंशन बहुत सारे देशों ने किया है, छोटे से लेकर बड़े कंट्री सबने India का मेंशन किया है। Pakistan का मेंशन घूम फिर के ना सिर्फ Pakistan के पीएम ही करते हैं, उसके अलावा कोई और मेंशन करता भी नहीं है। यूजुअली हम देखते रहे कि एर्दोआन, टर्की के प्रेसिडेंट, ये कश्मीर का मेंशन करते रहे, इस साल उन्होंने भी ये नहीं किया है। तो India देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है, हम लोग Pakistan का मेंशन करके इंपॉर्टेंस देना नहीं चाहते। इससे पहले आप अगर देखो तो modi जी ने Pakistan को इग्नोर किया है। इस बार भी आप अगर देखो तो modi जी सिंस India वापस आ चुके हैं, jaishankar साहब का स्पीच होगा जो रिप्रेजेंट करेगा India को एट द यूनाइटेड नेशंस। उसमें भी चांस कम ही है कि डायरेक्टली Pakistan के बारे में कुछ बोला भी जाए। मैक्सिमम हो सकता है कि एक लाइन हो। बाकी India के एक डिप्लोमेट, सबसे यंगेस्ट डिप्लोमेट, इंटरेस्टिंगली हमने यहाँ पर देखिए Pakistan को उसका स्टेटस दिखाया है कि जो हमारी सबसे यंगेस्ट डिप्लोमेट है ना, ये आपको जवाब देंगी, और ये जवाब था इंडियन डिप्लोमेट का।
Mr. President, this assembly regrettably witnessed a travesty this morning. A country run by the military with a global reputation for terrorism, narcotics trade, and transnational crime has had the audacity to attack the world's largest democracy. I speak about the reference to India in the speech of the Pakistani Prime Minister. As the world knows, Pakistan has long employed cross-border terrorism as a weapon against its neighbors. It has attacked our parliament, our financial capital Mumbai, marketplaces, and pilgrimage routes. The list is long. For such a country to speak about violence anywhere is hypocrisy at its worst. It is even more extraordinary for a country with a history of rigged elections to talk about political choices, that too in a democracy.
ये भाविका जी थी, India's डिप्लोमेट टू un. इन्होंने बहुत अच्छा जवाब दिया है, आईएफएस क्लियर करके यहाँ पे आई हैं, ग्रेट रिप्लाई। और uh, ये जो इनकी वीडियो है काफ़ी वायरल भी हुई थी सोशल मीडिया पर। और India ने मेन बात यहाँ पर कही है कि अगर आतंकवाद नहीं रोकोगे तो कॉन्सिक्वेंसेस, नतीजे भुगतने होंगे, दे आर इनएविटेबल। India ने भी यहाँ पर संकेत दे दिए हैं कि कल को अगर तुम्हारी तरफ से कोई आतंकवादी संगठन ने India पे अटैक किया, हम भी उसके रिस्पॉन्स में कार्रवाई करेंगे। So this is very important. India ने एक कैटेगोरिकली, मैं कहूँगा स्ट्रॉन्ग आंसर दिया Pakistan को। इसके जवाब में Pakistan का भी रिप्लाई आता है। काफ़ी बार india Pakistan इस तरीके से रिप्लाई करते हैं, बट मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग यहाँ पर यह है कि India की जो टॉप लेवल लीडरशिप है ये Pakistan को इग्नोर ही कर देती है और पूरी दुनिया ये बात नोटिस करती है। Pakistan is so much India obsessed, India की तरफ से इतना कुछ रिप्लाई आता नहीं है फ्रॉम द टॉप लीडरशिप। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा। India ने देखिए प्लेज किए हैं 47.4 crore rupees for the construction of 12 impactful projects in which country. ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, किस देश में भारत ये 12 इंपैक्टफुल प्रोजेक्ट्स बनाएगा 47.4 करोड़ रुपीस के। ये है यहाँ पे आपकी options, Pakistan, नेपाल, मालदीव्स या फिर बांग्लादेश। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी, देखिए एक बहुत ही सुंदर कोट है, all good things come to an end. और StudyIQ का जो प्रतिज्ञा बैच है ये भी बहुत जल्द समाप्त हो जाएगा। उसके बाद प्रतिज्ञा बैचेस आपको नहीं दिखेंगे। ऑल टुगेदर हम नए बैचेस की तरफ फोकस करेंगे। प्रतिज्ञा बैच मैं आपको बता दूं मोस्ट पॉपुलर StudyIQ का यूपीएससी बैच रहा है। हजारों students from all over India इन्होंने एनरोल किया है StudyIQ के प्रतिज्ञा बैच में। तो आपके पास आखिरी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है प्रतिज्ञा बैच में एनरोल करने की फॉर योर यूपीएससी प्रिपरेशन, और ये आप कर सकते हैं एक सेल के दौरान। जी हाँ, अभी StudyIQ की सेल चल रही है, 30 सितंबर को ये सेल खत्म हो जाएगी। तो आपको सिंपली क्या करना है, कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको बहुत सारे लिंक दिख रहे होंगे। नाउ जो सबसे टॉप का लिंक है ये यूपीएससी कोर्स का है। उसके अलावा आप अगर स्टेट एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, बिहार पीएससी, उत्तर प्रदेश पीएससी, इन सब एग्जाम्स की भी आप प्रिपरेशन कर सकते हैं विद StudyIQ। बट आप अगर सिंपली यूपीएससी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, इस लिंक पर करिए क्लिक और यहाँ पे आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। और ये जो यहाँ पे प्राइस दिख रहा है ना आपको, never ever pay this price. Simply code यहाँ पे टाइप करिए, यहाँ पे 4 ऑफर्स अवेलेबल लिखा है ना, यहाँ पे क्लिक करोगे, उसके बाद यहाँ पे आपसे कोड पूछेंगे PD10, यहाँ पे आपको टाइप करना है और आप देख सकते हैं फॉर जस्ट 21,500 रुपीज़ एक 24 मंथ का कोर्स आपको मिलता है। इस कोर्स में StudyIQ की फैकल्टी आपको पढ़ाएगी, आपकी रेगुलर लाइव क्लासेस होंगी, वन टू वन मेंटरशिप आपको दी जाएगी, आंसर राइटिंग प्रोग्राम होगा और StudyIQ की तरफ से स्पेशल गिफ्ट बॉक्स भी सेंड किया जाएगा आपकी एड्रेस पर, जिसमें आपको StudyIQ ब्रांडेड मैप्स मिलेंगे, टेक्स्ट बुक्स मिलेंगी, नोटबुक्स, पेन्स, बहुत सारा merchandise by StudyIQ delivered straight to your address. तो आपके सामने एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, डिस्काउंटेड रेट्स पे आप परचेज कर सकते हैं आखिरी प्रतिज्ञा batch and start your UPSC journey with StudyIQ। और of course use the code PD10 to get the maximum discount possible. तो इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.